Hello everyone, myself Nisha. Welcome to all of you on this online platform of VIDYA GURU. So so, आज के क्लास में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा प्लस में बहुत इजी सा टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है Profit and Loss। हिंदी में इसे बोला जाता है लाभ और हानि। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत अच्छा खासा वेटेज लेता है ये वाला टॉपिक हमारा। यानी कि हम लोग ये बोल सकते हैं कि चाहे कोई भी एग्जाम हो, इस वाले टॉपिक से एक क्वेश्चन तो 101% देखने को मिलता ही मिलता है, प्लस एक से ज्यादा भी मिल सकते हैं। ठीक है, कहने का मतलब बहुत अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है। टॉपिक जो है ये इससे जो प्रीवियस चैप्टर होता है जिसका नाम है परसेंटेज, उससे लिंक्ड है। ठीक है, ये नहीं है कि परसेंटेज नहीं आता तो Profit and Loss आप सीख ही नहीं सकते, बस थोड़ा सा लिंक है कि वहाँ चीजें पढ़ रखी है तो यहाँ पर आपको इतनी दिक्कत नहीं आएगी, इजीली चीजें जो है वो कैलकुलेट, इजीली चीजें सॉल्व होती जाएँगी। सो Profit and Loss के कुछ नई टाइप के क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। सेम जैसे हमारी क्लास में रहता है कि हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के हम दो या दो से ज्यादा मेथड्स पर डिस्कस करते हैं। सबसे पहले लास्ट क्लास के जो Profit and Loss के जो हमारी लास्ट क्लास थी उसके हमारे कुछ 3 से 4 से 5 क्वेश्चंस कुछ थे वो बच रखे हैं। सो पहले उनको सॉल्व करेंगे। उसके बाद एक नई टाइप है जिसके अंदर हम लोग, चलो जब टाइप पे आएँगे तभी डिस्कस करेंगे, उस टाइप को भी हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। So without any wastage of time start करते हैं आज का हमारा प्यारा सा सेशन। क्लास स्टार्ट करें उससे पहले एक बार वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की, तो इसमें देखो क्या दिया है क्वेश्चन ने। इसने बोला है 7 रुपए में 9 के हिसाब से कुछ सेब खरीदी और 2 रुपए में एक्स के हिसाब से बेच दी गई, तो 14 सही दो बटे सात परसेंट की हानि हुई, एक्स का मान बताएँ। ठीक है, 14 सही दो बटे में सात को क्या लिख सकते हैं हम लोग, एक बटे में सात, है ना। इसको क्या लिख सकते हैं, वन बाय सेवन। इसीलिए कह रही थी कि परसेंटेज पर रखा है तो यहाँ पर चीजें कैलकुलेट करने में हमें इजी, इजीनेस होगी। जैसे 14 सही दो बटे सात को एक बटे सात कैसे लिख दिया, ये सारी चीजें हम लोग परसेंटेज के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, अब देखो ये हो गया सीपी, ये हो गया एसपी, ये हो गया प्राइस और ये हो गया उसके आर्टिकल्स। उसने 7 रुपए में 9 के हिसाब से खरीदे हैं, 7 रुपए में 9 के हिसाब से चीजें खरीदी हैं और 2 रुपए में एक्स के हिसाब पर चीजें उसने बेच दी हैं। ठीक है, नंबर ऑफ आर्टिकल्स को इक्वल करने के लिए हमारे पास एक प्यारा सा ऑप्शन रहता है जिसका नाम है क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, उसका यूज करेंगे। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करानी है हमें आपस में 3 चीजों की, है ना। सो यहाँ से देखो सीपी कितना आ जाएगा, 7 की एक्स से कराएँगे तो सात एक्स, एसपी कितना आ जाएगा, 9 की 2 से कराएँगे तो 18, और यहाँ पर नाइन एक्स और नाइन एक्स दोनों साइड आर्टिकल सेम रहेंगे। इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि नंबर ऑफ आर्टिकल्स तो इक्वल हो गए, उसको तो मैम साइड में कर दो, उससे अब हमें कोई लेना देना नहीं है। अब, अब हम लोग सिर्फ दो ही चीजों पर बात करेंगे, दो ही चीजों के बिहाफ पर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, that is CP and SP. ठीक है, सीपी है सात एक्स और एसपी है हमारे पास में अट्ठारह। अब क्वेश्चन ने एक चीज मेंशन कर रखी है कि उसको एक बटे सात की हानि होती है। एक बटे सात की हानि होती है का मतलब सात पर एक की हानि होती है, है ना। और प्रॉफिट या फिर लॉस जो भी होता है हमेशा किस पर होता है, सीपी पर। सीपी कितना है, सात एक्स। इसका इस पर एक बटे सात की हानि हुई है, मतलब इसका छह बटे सात, सीपी का छह बटे सात बराबर आएगा एसपी के, और एसपी कितना दे रखा है हमें, अट्ठारह दे रखा है। समझ आया? देखो क्वेश्चन ने बोला है कि प्रॉफिट या फिर लॉस हमें पता है किस पर होता है, सीपी पर होता है। सीपी है सात एक्स, इस पर एक बटे सात की हानि हुई है तो इसका बेसिकली छह बटे सात निकालेंगे ना हम लोग। जितने की हानि हुई है उसको साइड में कर दो, जो बच गया चीज तो बचे हुए में बिकेगी ना। तो एक बटे सात की हानि हुई है तो इसका छह बटे सात निकालेंगे और किसके बराबर आएगा, अट्ठारह के बराबर आएगा। यहाँ से काटा पीटी करें, देखो सात से सात, छह तिया अट्ठारह, यानी कि एक्स की सीधी सीधी वैल्यू कितनी आएगी हमारे पास में तीन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा राइट आंसर। ठीक है, ये था फर्स्ट मेथड। इसी क्वेश्चन को एक बार हम लोग सेकंड मेथड से भी देख लेते हैं कि उससे कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे इसको। देखो सेम क्वेश्चन है बट दूसरे वाले मेथड से सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, जिसके अंदर हम आर्टिकल्स को इक्वल नहीं करते हैं बल्कि एक चीज के बिहाफ पर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं कि सीपी ऑफ वन आर्टिकल कितना हो गया, इस टाइप से। ये हो गया सीपी, ये हो गया एसपी। ठीक है, एक चीज का जब भी हम लोग रेट निकालते हैं, एक चीज का जब भी हम लोग रेट निकालते हैं तो क्या करते हैं, रुपए बाय में आर्टिकल। लाइक मैं पचास रुपए में दस चॉकलेट खरीद रही हूँ तो एक चॉकलेट कितने की आ गई, पांच की। इस कॉन्सेप्ट के ऊपर हम लोग इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। कैसे, सात रुपए में नौ के हिसाब से ऊपर क्या आएंगे रुपए, नीचे क्या आएंगे हमारे पास में नंबर ऑफ आर्टिकल्स, तो सेवन बाय नाइन, और दो रुपए में एक्स के हिसाब से रुपए ऊपर वस्तु का जो संख्या है वो नीचे, इतने के बिहाफ पर उसने वस्तु को बेच दिया और उसको एक बटे सात की हानि हुई है। इसका मतलब इसका मतलब लॉस या फिर हानि हमेशा किस पर होती है, सीपी पर। तो सीपी कितना है, सात बटे नौ, इसका कितना निकलेगा, एक बटे सात, सात पर एक का लॉस हुआ है, सेवन पर एक का हमें लॉस हुआ है, इसका मतलब हमें इसका छह बटे सात निकालना पड़ेगा। सीपी का जो छह बटे सात है वो किसके बराबर आएगा, एसपी के, और एसपी हमारे पास कितना है, दो बटे एक्स है। यहाँ से क्या करें, कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना मतलब काटा पीटी करना है और जस्ट हमें आंसर निकालना है। देखो सेवन से सेवन कैंसिल, दो से जाएगा तीन पे और ये जाएगा तीन तिया नौ, यहाँ से भी हमारे पास में x की वैल्यू कितनी आती है, थ्री। यहाँ से भी हमारे पास में सेम आंसर आएगा, सेम वैल्यू आएगा, that is three, that is option number B. Next question की तरफ चलें, क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखो क्या है। <clears throat> क्वेश्चन को रीड करो, क्या बोला है, कुछ टॉफी दस रुपए में ग्यारह की दर से खरीदी गई, उतनी ही टॉफियां दस रुपए में नौ के दर से खरीदी गई, पूरे भंडार को एक रुपया प्रति टॉफी के हिसाब से बेच दिया गया, लाभ या फिर हानि का प्रतिशत हमें बताना है। इसको कैसे सॉल्व करें? अभी तक जो क्वेश्चंस किए हैं उसमें इस टाइप का एक भी क्वेश्चन हमने नहीं किया है, मतलब प्रॉपरली न्यू टाइप तो नहीं बोल सकते हैं क्योंकि जो क्वेश्चन सॉल्व किए हैं उसी से रिलेटेड है, बट उसी का एक एडवांस लेवल दे रखा है। ठीक है, इसको कैसे करेंगे देखो, मेथड सेम रखें, क्या क्या रखना है। कुछ टॉफी दस रुपए में ग्यारह की दर से खरीदी गई, ठीक है, ये हो गया प्राइस और ये हो गया उसका आर्टिकल। ठीक है, दस रुपए में ग्यारह के हिसाब से खरीदी गई और उतनी ही टॉफियां दस रुपए में नौ के हिसाब से भी खरीदी गई और ये भी खरीदी गई। सो हमने इसको मान लिया सीपी वन है और इसको मान लेते हैं सीपी टू है। सीपी टू में क्या किया है, दस रुपए में नौ के हिसाब से खरीदी है, दस रुपए में नौ के हिसाब से खरीदी है। बट क्वेश्चन ने एक चीज बोल रखी है, उतनी ही टॉफियां यानी कि जो नंबर ऑफ आर्टिकल्स हैं वो सेम रहेंगे, बट हमारे पास अलग अलग है। सीपी वन में नंबर ऑफ आर्टिकल्स इलेवन है एंड सीपी टू में नंबर ऑफ आर्टिकल्स नौ है। नंबर ऑफ आर्टिकल्स यानी कि वस्तुओं की संख्या को हमें बराबर करना पड़ेगा। बराबर करने के लिए दो मेथड है, या तो नीचे वाले के ऊपर मल्टीप्लाई, ऊपर वाले के नीचे मल्टीप्लाई, या फिर इसी का एक एडवांस वर्जन होता है जिसका नाम है क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, उसका यूज कर ले। यहाँ पर देखो, अगर हम लोग क्रॉस मल्टीप्लीकेशन का यूज करें तो क्या आएगा हमारे पास में, क्रॉस में क्या कराते हैं, इसकी इससे, इसकी इससे और इन दोनों की आपस में। अगर क्रॉस मल्टीप्लाई कराएं तो देखो कितना आएगा, ये हो गया सीपी वन, ये बात करें सीपी टू की, ये हो गया प्राइस और ये हो गया आर्टिकल। अब देखो <clears throat> दस की नौ से नौ ढाई नब्बे, ग्यारह की दस से वन वन जीरो और ग्यारह की नौ से निन्यानवे, यहाँ पर भी कितना आएगा निन्यानवे। इसका मतलब टोटल सीपी कितना हुआ मैम, टोटल नब्बे और एक सौ दस यानी कि दो सौ रुपए में उसने वन नाइनटी एट आर्टिकल्स में क्या दे रखा है, टॉफियां उसने खरीदी है। ठीक है, मैं इसको फाइनल सीपी लिख दूं, मैं इसको फाइनली सीपी लिख देती हूँ। देखो ये लाइन ऐसे है, मैं यहाँ लिख देती हूँ, ये क्या आया है हमारे पास में फाइनल सीपी है ना, कि उसने दो सौ रुपए में वन नाइनटी एट टॉफियां खरीदी है। अब क्वेश्चन ने बोला है पूरे भंडार को, पूरे भंडार का मतलब इसने इंग्लिश में क्या लिख रखा है, सोल्ड ऑल the stock, जितना भी स्टॉक है टोटल, जितने भी वो खरीद के लाया है, चाहे कोई कितने भी रेट पर खरीदी हो, इतने इतने अलग अलग रेट की जितनी भी खरीदी है सब मिला करके उसने बेच दी। और बेची कैसे है, एक रुपए में एक टॉफी को बेच दिया। दो सौ रुपए में वन नाइनटी एट टॉफी तो खरीद के लाया है और एक रुपए में एक टॉफी के हिसाब से बेच दिया। एक रुपए में उसने एक टॉफी के हिसाब से बेच दिया। ठीक है, अब यहाँ कितनी टॉफी है उसके पास में 198, खरीद के कितनी लाया है वो खुद होलसेल मार्केट से शॉपकीपर 198 टॉफी खरीद के लाया तो 198 ही बेच पाएगा ना, कोई ये तो नहीं है कि अपने घर से एक्स्ट्रा टॉफी मिला करके बेच रहा है, ऐसा तो नहीं है ना। जितनी वो खुद खरीद कर ला रहा है उतनी ही तो वो अपने कस्टमर्स को बेच पाएगा। तो उसने बेसिकली इन, इनडायरेक्टली कितनी टॉफियाँ उसने बेची है 198, है ना। यहाँ भी 198 से, यहाँ भी 198 से, एक या फिर ऐसे सीधा भी कर सकते हैं यार, एक रुपए में एक टॉफी बेच रहा है तो 198 टॉफी को कितने रुपए में बेचेगा, 198 रुपए में, है ना। यानी कि 198 उसने एसपी किया है किस चीज का, 198 उसने एसपी किया है किस चीज का, 198 टॉफी का, ठीक है। 198 टॉफी का, 200 रुपए की टॉफी को वो 198 रुपए में बेचता है, मतलब उसको लॉस हुआ है, मतलब उसको लॉस हुआ है, कितने का लॉस हुआ है वो वाली चीज अब हम लोग चेक कर लेते हैं। 200 की चीज को एक सौ अट्ठानवे में बेचेगा, दो का लॉस हुआ है, कितने पर, सीपी पर, सीपी कितना है 200 है, दो से दो कैंसिल, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, आंसर कितना आएगा हमारे पास में एक परसेंट का लॉस हुआ है। आंसर कितना आएगा हमारे पास में वन परसेंट लॉस। एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ क्योंकि थोड़ा सा एडवांस वर्जन है इस वाले क्वेश्चन, इस वाली टाइप का ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। देखो कुछ टॉफियां दस में ग्यारह की दर से खरीदी, दस में ग्यारह की, कुछ टॉफियां उतनी ही टॉफियां, सॉरी उतनी ही टॉफियां दस रुपए में नौ की दर से खरीदी, दस रुपए में नौ की दर से। क्वेश्चन की बात को ऊपर रखना है कि उतनी ही टॉफियां यानी कि टॉफी जो है, आर्टिकल जो है उसको बराबर करना पड़ेगा। बराबर हमने यहाँ पर कर दिया क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से। पहले उसने नब्बे रुपए में निन्यानवे टॉफी खरीदी है, फिर उसने एक सौ दस रुपए में भी निन्यानवे टॉफी खरीदी है, यानी कि टोटल उसने दो सौ रुपए में एक सौ अट्ठानवे टॉफियां खरीदी है और एक रुपए में एक, एक टॉफी बेच रहा है तो एक सौ अट्ठानवे टॉफी को एक सौ अट्ठानवे रुपए में बेच पाएगा। तो दो सौ रुपए में खुद खरीद करके लाया है और एक सौ अट्ठानवे रुपए में बेच रहा है, मतलब उसको दो का लॉस हुआ है, मतलब उसको लॉस हुआ है, कितने का लॉस हुआ है, दो का। बाय में सीपी, सीपी कितना है दो सौ मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, काट पीट के आंसर कितना आ जाएगा हमारे पास में one percent loss, that is option number D. ठीक है, अभी भी नहीं समझ आया तो वीडियो को थोड़ा सा बैक करके फिर देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। इसमें देखो क्या करना है। इसने बोला है कुछ टॉफी दस रुपए में नौ की दर से खरीदी गई, उतनी ही टॉफियां छह रुपए में पांच की दर से खरीदी गई, पूरे भंडार को तीन रुपए में दो के हिसाब से बेच दिया जाता है, लाभ या फिर हानि का प्रतिशत हमें बताना है। सेम क्वेश्चन है, बस डिजिट्स को चेंज कर दिया। कैसे करना है, सेम करेंगे। ये हो गया सी पी वन, ये हो गया सी पी टू, ये हो गया प्राइस और ये हो गया आर्टिकल। ठीक है, ये हो गया आर्टिकल। दस रुपए में नौ की दर से, ठीक है, ये खरीद करके लाया है कितने में, दस रुपए में नौ की दर से, और बेचता कितने में है, सॉरी दूसरे वाली उतनी ही टॉफी खरीद करके लाया है छह रुपए में पांच की दर से।
पहले देखो कोई भी शॉपकीपर है, होलसेल मार्केट में गया, उसने खरीद ली दस रुपए में नौ के हिसाब से उसने कुछ टॉफियां खरीद ली, ठीक है। फिर उसको एक और होलसेल मार्केट मिल गई, वो वहां भी गया, वहां जाकर के छह रुपए में पांच के हिसाब से उसने कुछ टॉफियां खरीद ली। और कितनी टॉफियां खरीदी है, जितने की पहले वाली मार्केट से खरीद कर लाया था उतनी ही क्वांटिटी, उतनी ही आ, नंबर में, उतने ही नंबर में वो आर्टिकल्स को खरीद करके ले आया, ठीक है। सबसे पहला काम इसके जो आर्टिकल है उसको बराबर बनाएंगे। आर्टिकल्स को हम लोग बराबर बनाएंगे, कैसे बराबर बनाएंगे देखो क्या रहता है हमारे पास में, यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, क्रॉस कैसे कराएं, एक सेकेंड, क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे कराएं अब हम लोग यहाँ पर इसकी देखो, ठीक है, क्रॉस कैसे करानी है हमें पता है, इसकी इससे, इसकी इससे और इन दोनों की आपस में। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास में C P one C P two same रखना है, ये हो गया प्राइस, ये हो गया आर्टिकल। कैसे क्या कुछ खरीद के लाया है, पाँच की दस से करेंगे पचास रुपए में, नौ पाँच पैंतालीस, और यहाँ पर नौ छिक चौवन और यहाँ पर भी नौ पाँच पैंतालीस, यानी कि टोटल उसने नब्बे टॉफी, हाँ नब्बे टॉफी खरीदी है उसने एक सौ चार रुपए में। ये हो गया उसका फाइनल सीपी। मैं लिख देती हूँ फाइनल सीपी। फाइनल सीपी का मतलब जितनी भी अलग अलग जगहों से खरीद के लाया है सबको जोड़ करके एक जो सीपी की वैल्यू आई है वो, यानी कि वो एक सौ चार रुपए में नब्बे टॉफियां खरीद करके लाता है। और बेची कैसे है, तीन रुपए में दो के हिसाब से उसने बेच दी, यानी कि उसका जो फाइनली या फिर ओनली एसपी भी बोल सकते हैं, एसपी कितना है उसका, तीन रुपए में दो के हिसाब से बेचता है, ठीक है। अब एक बात बताओ, वो उतनी ही तो टॉफियां बेच सकता है ना जितनी उसके पास है, जितनी वो खुद होलसेल मार्केट से खरीद के लाया है। एक्स्ट्रा कोई खुद से तो उसके पास फैक्ट्री नहीं है कि बना बना के बेच रहा है, ऐसा तो कोई सीन नहीं है। सो, कितनी टॉफियां बेचेगा जितनी उसके पास है, कितनी है उसके पास इस क्वेश्चन के अंदर, नब्बे टॉफियां, है ना। मतलब तीन रुपए में दो के हिसाब से बेचता है और उससे टोटल नब्बे टॉफियां हमें हमने बिकवानी है, यानी कि दो की किससे गुना कराएं कि नब्बे आ जाए, मैम फोर्टी फाइव से करा दो, सेम फोर्टी फाइव की यहाँ से करा देंगे, यहाँ तो नब्बे बन गया, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ देखो पाँच तिया पंद्रह, चार तिया बारह और एक तेरह, एक सौ चार रुपए में टॉफी खरीद करके लाता है और एक सौ पैंतीस रुपए में बेचता है, है ना। खुद खरीद करके लाता है, उसका सीपी पड़ता है एक सौ चार रुपए और बेचता कितने में है, एक सौ पैंतीस में। कितने का प्रॉफिट हुआ उसको, थर्टी वन का। प्रॉफिट कितने का हुआ, इकतीस का। कितने पर होता है, सीपी पर। सीपी कितना है, एक सौ चार मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, यहाँ से काटेंगे देखो इधर प्रॉफिट और लॉस तो आ ही नहीं सकता, ठीक है। यहाँ पर देखो बीस परसेंट प्रॉफिट तो हो ही, लॉस तो हो ही नहीं सकता क्योंकि प्रॉफिट हुआ है। दो ऑप्शंस तो नेग्लेक्ट हो गए, बच गया ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी। अब इसमें भी देखो ये तो प्रॉपर ट्वेंटी परसेंट है, प्यारी सी वैल्यू है स्मूथ से, अगर इतना अच्छा होता तो हम कैलकुलेट करके अब तक तो निकाल चुके होते हैं आंसर। मतलब आंसर हमारा पॉइंट में ही आना है, बीस परसेंट तो हो ही नहीं सकता। इसका मतलब हमारा जो आंसर होगा वो एन ओ टी में से होगा।
हमारा जो फाइनली आंसर आएगा वो इन तीनों में से कोई नहीं है, हमारा आंसर आएगा इसको सॉल्व करके जो हम लोग बोलेंगे कि ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में देखो क्या दिया है। इससे बोला है कुछ टॉफी चार रुपए में तीन की दर से खरीदी गई। मैं लिख लेती हूँ, ये हो गया सी पी वन, ये हो गया प्राइस और ये हो गया आर्टिकल। कितने में खरीदी गई है? चार रुपए में तीन की दर से खरीदी गई। उतनी ही टॉफियां, सेम टॉफी करनी है, तीन रुपए में चार की दर से खरीदी गई। सी पी टू कितना होगा? तीन रुपए में चार की दर से खरीदी गई। क्वेश्चन ने मेंशन किया है क्या कि उतनी ही टॉफियां मतलब नंबर ऑफ आर्टिकल्स को हमें इक्वल बनाना पड़ेगा। इक्वल बनाना पड़ेगा यानी कि हमारा सी पी वन कितना हो जाएगा यहाँ से चार चौक सोलह, और सी पी टू कितना हो जाएगा तीन तिया नौ, और आर्टिकल कितने हो जाएंगे यहाँ भी बारह यहाँ भी बारह। इसका मतलब, इसका मतलब हमारे पास टोटल पच्चीस है ना, सोलह और नौ कितना पच्चीस, और यहाँ से कितना आएगा चौबीस, यानी कि जो फाइनल सीपी होगा वो कितना आएगा हमारे पास में, सीपी की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फाइव, यानी कि पच्चीस रुपए में, पच्चीस रुपए में चौबीस टॉफियां बेचता है। ठीक है, सॉरी पच्चीस रुपए में चौबीस टॉफियां खरीद कर लाया है, सीपी कर रहे हैं ना, ठीक है। और पूरे भंडार को यानी कि अपने पूरे स्टॉक को छह रुपए में पांच के हिसाब से बेच दिया। छह रुपए में पांच के हिसाब से उसने बेच दिया। कितने में बेचा है? छह रुपए में पांच के हिसाब से उसने अपनी वस्तुएं बेच दी। ठीक है, क्वेश्चन ने पूछा है लाभ या हानि का प्रतिशत कितना है। अब यहाँ पर फिर से आकर के वैल्यू अटक गई, अटक गई इन the sense अब तक जो क्वेश्चंस कर रहे थे, देखो जैसे ये वाला क्वेश्चन था, ठीक है, इसमें यहाँ पर नब्बे था और यहाँ पर दो था, तो दो से नब्बे हम इजीली बना सकते थे पैंतालीस पैंतालीस से दोनों साइड गुना करके। इससे पहले वाला क्वेश्चन था, इसमें भी वन वन था, तो वन की वन नाइनटी एट से दोनों साइड गुना करके हम इजीली निकाल सकते थे। बट इस वाले क्वेश्चन के अंदर ऐसा कुछ नहीं है कि हम इजीली कैलकुलेट कर सके। सो यहाँ पर भी क्या करना पड़ेगा, फिर से हमें क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करनी पड़ेगी, है ना। ये सीपी था और ये एसपी है। सो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो देखो इसकी इससे, इसकी इससे और इनकी आपस में। पच्चीस के पाँच से करेंगे तो कितना आएगा एक सौ पच्चीस, चौबीस की छह से करेंगे कितना आएगा एक सौ चवालीस, और यहाँ पर कितना चौबीस गुना पाँच, चौबीस गुना पाँच। यहाँ पर कैलकुलेट करने की मैम हमें कोई नीड नहीं है, है ना। सिंपल सा क्वेश्चन है। अब क्या सिंपल सा क्वेश्चन क्या है कि यहाँ पर नंबर ऑफ आर्टिकल्स तो इक्वल है, बच गया क्या एक सौ पच्चीस में कोई चीज खरीद करके लाया है और उसने एक सौ चवालीस में बेच दी। सबसे पहली बात तो उसको प्रॉफिट हुआ है, सो नीदर प्रॉफिट और लॉस का कैंसिल कर दें, ठीक है। प्रॉफिट हुआ है तो लॉस को भी हटा दें, ठीक है। बच गया हमारे पास fifty fifty life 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 line option number B या फिर ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब देखो <clears throat> 125 और 144 कितने का गैप है यहाँ से 19 का, कितने पर, 125 पर, मल्टीप्लाई बाय 100, ठीक है। यहाँ से जाएगा पाँच, यहाँ से जाएगा चार, हमारा जो आंसर है वो पॉइंट में आएगा। आंसर जो है वो हमारा डेसिमल के अंदर आएगा। एग्जैक्ट ऐसे प्यारा सा बीस परसेंट आंसर नहीं आ सकता है, इसका मतलब ये वाला ऑप्शन भी नहीं हो सकता, है ना। आंसर जो है हमारा ऑप्शन नंबर बी भी नहीं हो सकता, क्योंकि बी तो एग्जैक्ट वैल्यू दे रखी है, बट हमारा जो आंसर है वो तो पॉइंट में आना है। सो इस वजह से हम लोग बोल सकते हैं विदाउट एनी कैलकुलेशन कि हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, option number D. Next question की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, I think ये हमारे पास सिक्स्थ है, है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखो क्या दिया है। एक आदमी ने कुछ संतरे छह रुपए में सात की दर से खरीदे, ठीक है। सीपी वन प्राइस और आर्टिकल कितने में खरीदे हैं उसने, छह संतरे सात रुपए की दर से। ध्यान रखना, ये देखो थोड़ा सा लैंग्वेज का कर रखा है, है ना, थोड़ा सा लैंग्वेज घुमा करके दे रखी है, गलत होने के चांसेस है, ध्यान रखना। रुपए कितने हैं, सात, सो प्राइस के नीचे लिखेंगे सेवन, और संतरे खरीदे हैं कितने, छह। फिर सीपी टू में है समान संतरे, पांच संतरे तीन रुपए में, रुपए कितने हैं तीन और संतरे कितने हैं पांच की दर से खरीदे हैं उसने सब। अच्छा, उसने बोला है समान संतरे, तो पहले हम लोग जो संतरे की वैल्यू है इसको इक्वल कर दें। इक्वल कैसे करेंगे हम लोग, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से। सो सीपी वन कितना आ जाएगा इस तरह से हमारे पास में सात पाँच पैंतीस, और सीपी टू कितना आ जाएगा हमारे पास में छः तिया अट्ठारह, और आर्टिकल कितने हो जाएंगे यहाँ पर भी तीस, यहाँ पर भी तीस, है ना। आठ और पाँच तेरह, तीन चार और पाँच तिरपन रुपए में उसने साठ चीजें खरीदी है। ये हो गया उसका फाइनली सीपी कि तिरपन रुपए में साठ संतरे उसने खरीदे हैं। उसने सभी संतरों को पांच संतरे तीन रुपए की दर से बेच दिया। तीन रुपए की दर से पांच संतरे उसने बेचे हैं, ठीक है, पांच संतरे उसने बेचे हैं। इन सब में उसको एक सौ सत्रह रुपए की हानि हुई है। सो हमें बताना क्या है, हमें बताना क्या है, हमें बताना है संतरों की संख्या क्या है, ठीक है। जितने भी टाइप की है सब टाइप्स का एक मिक्सचर बोल सकते हैं इस वाले क्वेश्चन को बेसिकली। सो, कैसे करेंगे देखो, सबसे पहले तो आर्टिकल्स को सेम बनाएंगे। क्यों? क्योंकि मैम जितनी चीज वो खरीद के लाया है खुद उतनी ही चीज तो बेच सकता है ना, कोई खुद से तो प्रोड्यूस करेगा नहीं, खुद से तो अपने घर में से लेगा नहीं वो। तो जितनी चीज खरीद के लाया है उतनी ही वो बेचेगा, यानी कि साठ संतरे जब वो खरीद के लाया है तो वो साठ ही तो बेच पाएगा। पांच को साठ बनाने के लिए मैम हम बारह से गुना कराएंगे, उधर बारह से करा रहे हैं तो फिर इधर भी बारह से करानी पड़ेगी, ठीक है। ये आ गया छत्तीस और ये आ गया बारह पांचे साठ, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि सीपी है तिरेपन, तिरपन रुपए में चीज खरीद कर लाता है और वो साठ उसको सॉरी छत्तीस रुपए में बेच देता है।
खुद 53 में खरीद करके लाया है और उसका जो सेलिंग प्राइस है वो 36 है और इसका मतलब उसको लॉस हुआ है, इसका मतलब उसको लॉस हुआ है। कितने का उसको लॉस हुआ है यहाँ पर देखो, चार तीन सात सत्रह यूनिट का, है ना, सत्रह रुपए का उसको लॉस हुआ है। कितनी चीजों पर हुआ है ये? साठ ऑरेंजेस पर, साठ ऑरेंजेस पर, है ना। इसके बाद क्या दिया है, 17 से 117 तो डायरेक्टली नहीं आ सकता है, एक बार क्वेश्चन रीचेक करते हैं। देखो सात छः की दर से तीन पाँच की दर से यहाँ से आ जाएगा पैंतीस, छः तीन अट्ठारह, तीस तीस यानी कि आठ और पाँच तेरह, तीन चार पाँच साठ, और ठीक है सीपी तो हमने ठीक निकाला है तिरपन साठ की दर से, ठीक है। सीपी की वैल्यू तो हमारी ठीक है। एक बार एसपी को फिर से चेक करते हैं, एसपी में क्या आएगा हमारे पास, देखो यहाँ से इंग्लिश वाला चेक करते हैं, इसने बोल रखा है he sells all of them at rupees three four two, इसको चेंज करना पड़ेगा, रुपीज आएंगे टू और ये आर्टिकल आएगा थ्री, है ना। ये हिंदी में थोड़ा सा चेंजमेंट कर रखा है, एक बार इसको देखना, यहाँ से कोई नहीं फिर से कर लेते हैं इसको, देखो कितना आएगा हमारे पास में, ओके तिरपन से साठ दे रखा है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद बोला उसने तीन संतरे दो रुपए में बेचता है, दो रुपए में तीन संतरे उसने बेचे हैं, बट हमें तो उतने ही संतरा बेचने हैं ना जितने वो खरीद करके लाया है। खरीद करके कितने लाया है, साठ लाया है, यानी कि यहाँ हम लोग बीस से गुना कराएंगे तो हमें यहाँ भी बीस से गुना करानी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं, ये वाली वैल्यू तो साठ में कन्वर्ट हो गई, बट ये कितना बन गया चालीस, ये वाली वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास में चालीस। इसका मतलब सिंपल सा है क्या कि तिरपन रुपए में वो इंसान खरीद करके लाता है, यानी कि तिरपन उसका सीपी है और चालीस रुपए में चीज को बेच देता है, मतलब उसको लॉस हुआ है, है ना, मतलब उसको लॉस हुआ है। कितने का उसको लॉस हुआ है यहाँ पर, उसको मैम कितने का, तेरह रुपए का लॉस हुआ है, तेरह रुपए का लॉस हुआ है। किसकी वजह से हुआ है ये तेरह रुपए का लॉस, इन साठ संतराओं की, इन साठ ऑरेंजेस की वजह से, साठ संतरों की वजह से, तो साठ ऑरेंजेस, ठीक है। ये तेरह रुपए का उसको लॉस हुआ है साठ संतरे की वजह से, ठीक है। अब क्वेश्चन ने बोला है उसको एक सौ सत्रह रुपए का लॉस हुआ है, तेरह का नहीं हुआ, सो तेरह को हम एक सौ सत्रह में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो क्या मैं इसकी नौ से गुना करा दूं, है ना। यहाँ पर कितना आ जाएगा, वन वन सेवन रुपए का लॉस हो गया। जिधर इस साइड जिस डिजिट, डिजिट से हमने मल्टीप्लाई कराया है उस साइड भी उसी से कराना पड़ेगा। नौ छिक चौवन, आंसर कितना आ जाएगा यहाँ से हमारे पास में फाइव हंड्रेड एंड फोर्टी ऑरेंजेस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number I think seventh है ये, इसमें देखो क्या है।
इसने बोला है बीस रुपए में छह की दर से कुछ वस्तु खरीदी और छब्बीस रुपए में आठ की दर से उसने दोगुनी वस्तु खरीदी है। ध्यान रखना, अब तक जो क्वेश्चन कर रहे थे उसमें सिंपल सा था कि जितनी वस्तु खरीदी है उतनी ही वस्तु उसने दूसरे मार्केट से इस, इस रेट पर खरीदी है। बट इस केस के अंदर क्या बोला है, उसने दुगनी वस्तुएं खरीदी है और दोनों को मिलाकर के एक सौ अठारह रुपए में चौबीस के दर से उसने बेच दिया। हमें उसका लाभ या फिर हानि का परसेंटेज निकालना है। ठीक है, थोड़ा सा चेंजमेंट है, बाकी तो पूरा का पूरा क्वेश्चन उन्हीं के जैसा सिमिलर सा है। सबसे पहला हमारा स्टेप सी पी वन, ये हो गया सी पी टू, ठीक है, ये है प्राइस और ये हो गया आर्टिकल। बीस रुपए में छह की दर से, रुपए कितने हैं बीस और आर्टिकल कितने खरीदे थे छह, और छब्बीस रुपए में आठ की दर से, यहाँ पर कितना खरीदा है उसने छब्बीस रुपए में आठ की दर से। अब यहाँ से दो ऑप्शंस है हमारे पास में, या तो इतनी बड़ी बड़ी डिजिट्स को कैलकुलेट करें या फिर काट के छोटे से रेशियो की फॉर्मेट में कर लें, है ना। इसको हम लोग काट लें, यहाँ से रेशियो की फॉर्मेट में कर लें इसको। आ, यहाँ से देखो दो से जाएगा दस पे और ये जाएगा तीन पे और ये जाएगा तेरह पे और ये जाएगा हमारे पास में चार पे, है ना। अब अगर हम लोग यहाँ से निकालना चाहें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का यूज करके तो कितना आएगा देखो, इसकी इससे, इसकी इससे और इन दोनों की आपस में करनी है, ठीक है। कितना बनेगा देखो, सी पी वन कितना आ जाएगा यहाँ से हमारे पास में, दस की चार से कराएंगे चालीस, और सी पी टू कितना बनेगा यहाँ से हमारे पास में, तेरह की तीन से करेंगे थर्टी नाइन, और जो आर्टिकल है वस्तु है वो कितनी हो गई चार तिया बारह यहाँ पर और बारह ही यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर तो हमने क्या कर दिया, ये प्राइस था ये आर्टिकल था, हमने नंबर ऑफ आर्टिकल्स को इक्वल कर दिया। बट क्वेश्चन की डिमांड ये नहीं है कि नंबर ऑफ आर्टिकल्स इक्वल होनी चाहिए। क्वेश्चन ने बोला है क्या कि नंबर ऑफ आर्टिकल्स जो सेकंड टाइम उसने परचेज किए हैं वो डबल किए हैं, है ना, डबल किए हैं। इसका मतलब इस साइड हमें टू से मल्टीप्लाई करानी पड़ेगी। इसका मतलब ये वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो सी पी वन तो हमारे पास रहेगा चालीस और बारह का ही, बट सी पी टू हमारे पास चेंज हो जाएगा, दो से गुना कराएंगे, यहाँ बन गया चौबीस, यहाँ आएगा नौ दूनी अठारह, तीन दूनी छह और एक सात। इसका मतलब फाइनली सीपी कितना है, चार और दो छह और ये तीन छत्तीस जो वस्तुएं हैं वो उसने खरीदी हैं एक सौ अठारह रुपए में। मैं यहाँ लिख देती हूँ फाइनली सीपी। फाइनली सीपी क्या है कि उसने एक सौ अठारह रुपए में छत्तीस आर्टिकल छत्तीस वस्तुएं खरीदी हैं और बेचा कितना है उसने एक सौ अठारह रुपए में चौबीस के दर पर उसने बेची है। बेचा कितना है उसने, एसपी कितना है उसका, एक सौ अठारह रुपए में चौबीस के दर से उसने वस्तुओं को बेचा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से क्या निकालना है, उसका लाभ या फिर हानि परसेंटेज हमें कैलकुलेट करना है, कोई दिक्कत नहीं है। कैसे निकालते हैं हम लोग, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से, है ना, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से, ठीक है। सो सीपी अगर हम निकाल रहे हैं क्रॉस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का यूज करके, सो one one eight into twenty four, एसपी अगर हम लोग निकालें तो कितना आ जाएगा 118 इंटू थर्टी सिक्स, और यहाँ पर नंबर ऑफ आर्टिकल्स तो इक्वल होने ही वाले हैं 36 गुना 24 करके, है ना। सो इसका कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ये वाली वैल्यू जो है हमारी नल है। यहाँ देखो 118 से 118 कैंसिल, अगर हम इसका रेशियो लें तो यहाँ से देखो आ, चार आठ से काट ले, आठ सॉरी इसको चार से ही काटते हैं, छः चौक चौबीस और ये छः छः छत्तीस, इसको और कर लेते हैं या फिर सीधा कर सकते थे बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस। दो रुपए की चीज को तीन रुपए में बेचा जाता है तो एक रुपए का प्रॉफिट कितने पर, दो पर मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, यहाँ से डायरेक्टली हमारे पास आ जाएगा कितना, फिफ्टी परसेंट। यहाँ से फाइनली आंसर कितना आ जाएगा हमारे पास में fifty percent, that is our option number C. ठीक है, सॉरी थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन था, एक बार मैं इसको फिर से रिपीट कर देती हूँ। देखो बीस रुपए में छह की दर से खरीदी, हमने लिख लिया बीस में छह की दर से, और फिर छब्बीस रुपए में आठ की दर से, छब्बीस रुपए में आठ की दर से रेशियो को छोटा किया, छोटा करके दस तीन और तेरह आठ का आ गया। नंबर ऑफ आर्टिकल्स को इक्वल किया क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके आ गया हमारे पास में सीपी वन है चालीस रुपए में बारह वस्तुएं खरीदी है, सीपी टू है थर्टी नाइन रुपए में बारह वस्तुएं खरीदी है। बट जो वस्तुएं हैं वो इक्वल नहीं होनी चाहिए, जो दूसरे वाली वस्तु उसने परचेज की है, उसने खुद ने खरीदी है, वो उससे पहले वाली से दुगनी है। सो हम यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर तो सीपी सेम रहेगा, सीपी वन की वैल्यू है चालीस रुपए में बारह वस्तुएं खरीदी है, बट सीपी टू की हमें टू से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, that is thirty nine की टू से करेंगे तो सेवेंटी एट और उधर आ जाएगा चौबीस, मतलब सेवेंटी एट रुपीज में उसने ट्वेंटी फोर आर्टिकल्स को खरीदा है। सबको जोड़ जाड़ के फाइनली सीपी बनेगा हमारे पास में एक सौ अठारह रुपए में उसने छत्तीस आर्टिकल खरीदे हैं। ठीक है, फिर है एसपी, बेचा कितने में है, एक सौ अठारह रुपए में उसने चौबीस आर्टिकल को बेचा है। ठीक है, एक सौ अठारह में चौबीस को बेचा है, फिर से हम आर्टिकल को इक्वल करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन लगाएंगे, एक सौ अठारह गुना चौबीस सीपी, एक सौ अठारह गुना छत्तीस एसपी और चौबीस गुना छत्तीस जो कि आर्टिकल्स के इक्वल आएगा उसको साइड में रख दें, उसका कोई काम नहीं है। यहाँ पर सीपी और एसपी का रेशियो लेंगे, दो रेशियो तीन में आएगा, दो रुपए की चीज को तीन में बेचा है, एक रुपए का प्रॉफिट, दो रुपए पर मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड काट के आ जाएगा फिफ्टी परसेंट। ठीक है, इतना सब नहीं करना है। अगर ये जो लास्ट का स्टेप है, मैं यहाँ ना इसको हाईलाइट कर देती हूँ, अगर हमें ये इतना सब कैलकुलेशंस नहीं करना है सो इसका एक शॉर्ट फॉर्म बता रखा है। क्या, देखो मैं ये भी हटा देती हूँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का, ये भी नहीं करेंगे। जब भी हमें ऐसे आर्टिकल्स की फॉर्म में, आर्टिकल्स के बिहाफ पर अगर हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो क्या करते हैं, प्रॉफिट या फिर लॉस निकालने का एक छोटा सा ट्रिक है। जब प्राइस इक्वल दे रखा हो और प्रॉफिट या फिर लॉस हमें आर्टिकल्स के बिहाफ पर निकालना है तो क्या करेंगे, प्रॉफिट या फिर लॉस बाय में एसपी कर देंगे इंस्टेड ऑफ सीपी, है ना, उससे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले तो इसको छोटा ही कर ले।
बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, ठीक है। अब देखो तीन वस्तुएं खरीदा है, खरीदता है और दो वस्तु बेचता है, इसका मतलब उसको प्रॉफिट हुआ है। एक वस्तु तो उसके घर में बच गई ना अभी भी, उसका मतलब उसको प्रॉफिट हुआ है। अच्छा सारे ही प्रॉफिट के दे रखे हैं, ठीक है। कितने का प्रॉफिट हुआ है, एक का। बाय में एसपी लेना है, मैं यहाँ मेंशन भी कर देती हूँ क्योंकि हम नंबर ऑफ आर्टिकल्स के बिहाफ पर प्रॉफिट या फिर लॉस निकाल रहे हैं। एसपी कितना आ जाएगा, दो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, यहाँ से सीधा आ जाएगा पचास परसेंट। ऐसे भी कर सकते हैं अगर ये जो ब्रैकेट के इसके सर्कल के अंदर या फिर जो भी जिगजैग फॉर्मेट है इसके अंदर जो चीजें रखी है इतना सब कैलकुलेशंस को अवॉइड करना है तो हम डायरेक्टली इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। नंबर ऑफ आर्टिकल्स के बिहाफ पर हम कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं, बट कंडीशन याद रखना जब जो प्राइस है आर्टिकल का वो सेम दे रखा हो और नंबर ऑफ आर्टिकल्स डिफरेंट हो और उस केस में हमें प्रॉफिट या फिर लॉस निकालना हो तो फॉर्मूला होता है प्रॉफिट या फिर लॉस बाय में एसपी, बाय में एसपी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ठीक है। समझ आया कैसे किया? इतने ही क्वेश्चंस रखते हैं आज की क्लास में, इतने ही क्वेश्चंस रखते हैं आज की क्लास में। बाकी के जो और क्वेश्चंस बच गए हैं उसको हमारी जो नेक्स्ट क्लास होगी उसके अंदर हम लोग काउंट कर लेंगे, यानी कि वहां पर हम लोग सॉल्व कर लेंगे। सो बेसिकली आज की क्लास में इतना ही था। आज जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस है हमने कम किए हैं, बट जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम किए हैं बट जो क्वालिटी ऑफ क्वेश्चंस थी वो बहुत अच्छी थी। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हमने अटेम्प्ट किए हैं। प्लस में मेन बात यह है कि बहुत अच्छे से सॉल्व कर रहे हैं, ऐसे नहीं है कि एक मेथड बता दिया बस हो गया, चाहे उससे आंसर आए चाहे ना आए। जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए हैं हर एक क्वेश्चन को I think दो मेथड से तो हमने सॉल्व किया ही किया है, है ना। कहाँ पर कैलकुलेशंस को अवॉइड करना है, कहाँ पर कौन सा मेथड यूज करना है, सारी चीजों को हम लोग डिस्कस करते हुए चल रहे हैं। सो, आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। I hope जितने भी मेथड्स, जितने भी क्वेश्चंस, जितने भी ट्रिक्स बताई होंगी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.